अलो एवरीवन गुद बॉर्निंग कैसे हो आई होग कि आप सब लोग अच्छे हो और यहां से हम लोग जो भी करवा रहे वह बहुत ही अच्छी तरह से कंप्लेट कर रहे हो मैंने पहले बताया था कि हमारे बेजे गए वीडियो में अगर आपको कुछ भी क्वेरीज डाउट से तब स्कूल के प्रोवाइड़ नमबर पे कॉल या तो फिर मैसेज करके अपनी जो क्वेरीज है वो सॉल कर सकते हो नियो टोपिक से पहले हम लोग पहले रिविजन करेगे और अभी से आप लोगों को लिखना है अब आपको लर्न नहीं करना है साथ में लिखना भी है जो भी माटिरियल यहां से दिया गया है उसमें आपको लिखना है और आपको कुछ ज्यादा लिखना है तो आप अपने extra book में लिख सकते हो लेकिन इसमें material में आपको लिखना पड़ेगा ओके तो first video में मैंने आपको करवाया था standing line यहां से जो उपर से नीचे की तरफ जो dot बना के जाओगे इसे dot dot सारे joint कर दोगे तो हमारी क्या हो जाएगी standing line तो यह हम लोगों ने पहले कर दिया है देखो उप से नीचे की तरफ जाना है तो वो बन जाएगी standing line standing line यानी सीधी line ओके next standing line के बाद क्या आता है sleeping line देखो यहां से इस तरह से जो line बनती है इसको हम लोग sleeping line बोलते हैं ओके देखो कैसे करनी है यहां से start करके आगे की तरफ लेके जानी है इस तरह से देखो है पूरे के पूरी जो सारी lines थी वो आप सबको complete करनी थी आई हो बच्चों की यह आपने complete कर दिया है पहले हम लोगों ने सीखा था standing line फिर सीखा है sleeping line ओके then next हम लोगों ने क्या किया था next उसके बाद हम लोगों ने किया था slanting line मतलब की त्रासी line जो line इस तरह से त्रासी त्रास में जाती है उसको हम लोग slanting line बोलते है क्या बोलते है slanting line ओके देखो वो भी आपको कैसे करना था यहां से नीचे की तरफ से उपर की तरफ जाना था नीचे एक डोट दिया होगा और इस तरह से आपको complete करना है या तो फिर आप ऐसे भी कर सकते हो ओके तो इसको क्या बोलेगे हम लोग slanting line क्या बोलेगे slanting line जो आप लोगों को यहां से start करके यहां तक यहां तक complete करनी थी I hope के आप लोगों को ने complete कर दिया है then after उसके नीचे यह भी जो सारी lines आपको दीख रही है वो भी सारी slanting line है इसको भी अब लोग slanting line ही बोलते हैं यहां पे जो किये थे और यह वाली जो करने वाले हैं वो दोनों के सिर्फ और सिर्फ direction ही change हुई है otherwise यह दोनो slanting line ही है direction मतलब दीखा जो है वो ही सिर्फ change हुई थी यह अभी नीचे की तरफ जाएगी उपर से लेके नीचे तो यह क्या है हमारी यह भी है वो है slanting line ओके next थोड़ा और उपर लीजे बस और ले लीजे यह भी आजाना चाहिए ओके ओके ड़न यह जो है थोड़ा लीजे यह जो है वो है curves क्या बोलते हैं इसको curves देखो वना मतलग यहां से उपर से start करके नीचे की तरफ एक circle कर देना है पूरा circle नहीं करना है half circle करना है तो इसको हम लोग क्या बोलेगे curves आज आप लोगों क्या करना है curves देखो कैसे करना है यहां पे arrow दिया गया है उपर dot दिया है तो यहां से जो सारी dot dot वाली line से वो पूरी इस तरह से fill कर देनी है देखो यहां से इस तरह से turn लेके नीचे की तरफ यह जो सारे dot से उसको आप लोगों को trace कर देना है और trace करके लिखोंगे dot joint करके आप लोग लिखोंगे तो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा तो इसको क्या बोलते हैं इंग्लीज में? Curves देखो अले गुजरादीवा सुके वाई वणागो तो यह है हमारे Curves अभी next नीचे जो आप लोग देख रहे हो यह जो लाइन देख रहे हो वो तो उसकी opposite है तो आप लोग सोचोगे कि उसको क्या बोलेगे? तो मैंने जैसे आपको बताया था कि Slanting जो Line होती है उसकी सिर्फ Direction चेंज हुई थी लिकिन उसको तो हम Slanting Line ही बोलते है ओके तो यहाँ पर भी सिर्फ इसकी और इसकी Direction चेंज हुई है अदर्वास इन दोनों को हम लोग Curves ही बोलते है ओके इसको भी Curves बोलेगे और इसको भी Curves ही बोलेगे तो यहाँ पे जो Direction चेंज हुई है वो हम कैसे करेगे थोड़ा उपर लीजिए मैं बस तो यह दोनों की जो Direction है सिर्फ होई चेंज हुई है देखो यहाँ से यहाँ उपर के तरफ लेते थे इस साइड पे अभी यहाँ से Opposite साइड में जाना है ऐसे देखो यह इस तरफ से हम लोग करते थे अब हमें इस तरफ से करना है बलत देखो इन दोनों Opposite साइड में हुआ यह इस तरफ जाएगा और यह उस तरफ जाएगा हुआ तो यह दोनों जो है वो कर्वज ही है तो गुजराती मायने के वाई वोडंक पर आपने याद राखवारूचे कर्वज तो यह दोनों आप लगों को कम्प्लीट करना है then next okay trace the dots, circle and curves अभी क्या करना है इसमें जो दो opposite side में curves थे ये वाला और ये वाला ये दोनों को joint कर देना है तो हमारा पूरा circle बन जाएगा पहले हम लोगों ने किया था सिर्फ आदा circle अभी आपको क्या करना है पूरा circle complete करना है तो वो कैसे करोगे आपको circle करना I hope कि सबको बहुत ही अच्छी तरह से आ रहा है कैसे करना है देखो पहले हम लोगों ने यहां से start करके यहां तक लिया था curves, second curves यहां से start करके यहां तक लिया था तो दो curves है, वो joint कर दोगे तो क्या हो जाएगा circle तो वो हमारा बन जाएगा पूरा का पूरा circle ओके तो देखो अगर आप ऐसे भी कर सकते हो पूरा का पूरा जो है वो इस तरह से complete कर सकते हो यह जो dots दिये गये है वो सारे dots जो है उसको आप उसे आप लोगों को joint करके जो उसको भी हम लोग वड़ां की बोलते हैं कर्व तो जैसे कि हम लोगों ने पहले इस तरह से half curve किया था तो अभी यहां से छोटा सा half curve है फिर यहां से हम लोगों ने second half curve किया था तो यह जो है वो उसकी opposite direction में है तो यह दोनों curves मिला के हमारा इस तरह का एक shape है वो बन जाएगा इसको भी हम लोग curves ही बोलते हैं और इसको हम लोग circle बोलते हैं जो पूरा goal दिया है उसको हम लोग circle बोलेगे और जो दो curves है वो मिला देंगे तो वो बन जाएगा हमारा curves ओके देखो यहां से इस तरह से आप करना है देखो पहले छोटा सा टरन यहां तब फिर सेकेंड टरन मिला के बन जाएगा पूरा कर्व ओके यह भी एक हमारी पैटर्ण है ऐसे तो यह क्या बन जाएगा कर्व यहां से बीच में से आप लोगों को दो कर्व मिलाना है तो ये पूरा इस तरह का बन जाएगा, next, ओके, ये क्या है, trace the dots, curves होना, ये भी curves है, लिकिन जैसे कि, पहले हम लोगों ने किया ऐसा curve, second किया ऐसा curve, and third किया ऐसा curve, ओके, तो अभी ये जो है, वो U-shape में करवाएगा, दो standing line करनी है, and छोटा सा turn कर देना है, कैसे करना है, देखो, यहाँ पे एक जो line, पहले मैंने बताया था, कि हम लोगों ने कर लिया है, standing line, वो हम लोगों ने complete कर लिया है, तो standing line तो आपको बहुत अच्छी तरह से आ गई होगी, देखो, यह standing line, फिर second standing line, फिर बीच में से आपको एक curve बनाके joint कर देना है, तो गया बन गया, यू, इसको हम यू भी बोल सकते है, और curve भी बोल सकते है, ओके, आपको जो अच्छा लगे आप बोल देना, standing line, second standing line, नीचे से जो turn है, उसको joint कर देना है, आप ऐसे दो अलग-अलग भी कर सकते हो, अदर्वाइस आपको पूरा आ गया है, तो पूरा इस तरह से कर सकते हो, ओके, जो dot dot दिया गया है, उसको सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को ऐसे joint कर देना है, तो यह क्या बन जाएगा हमारा curve, ओके, इस तरह से आप लोगों को यह complete करना है, नीचे, ओके, यहाँ पे पहले आप लोगों को dot बनाना है, dot वाले जितने भी curves हैं, यहाँ तक, वो सारी कितनी line से देखो, one, one, two, three, four, four lines दी गई है, जो dots वाली है, वो सारी कि सारी dots वाली पहले complete कर देनी है, then after नीचे आप लोगों को ऐसी, नीचे आप लोगों को इस सारी की line दी गई है, पहले हम जो line से वो count करेगे, देखो, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight line दी है, तो आपको क्या करना है, four, four lines अलब कर देनी है, देखो, यह one, two, three, and four, फिर बापस है, one, two, three, and four, तो यह जो four lines है, यहाँ तक, वो पहले आप लोग देखे तो देखो, one, two, three, और यह four, तो हम लोगों को सिर्फ पहली तीन line है, उसी में use करके आपको complete करना है, देखो, कैसा करना है, यहाँ पे one, two, and three, यहाँ तक जो line से, उसको पहले हम इस तरह से दो standing line कर देगे, standing line हो जाए, then after नीचे से turn लेके, इस तरह का you बना देगे, तो क् हमारा curves, देखो, ऐसे, मैंने पहले बताया कि सिर्फ पहली तीन line का use करके आप लोगों को यह complete करना है, ओके, तो I hope बचो आप लोगों को आज का जो वीडियो है, वो बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया है, अगर आप जो के वीडियो में आपको कोई भी queries doubts है, तो आ school के provided number पे anytime call या तो फिर message कर देना है, ओके, तो जैसे कि आप लोगों की वो जो queries है, वो solve हो जाएगी और आपको आ जाएगा, ओके, एन अपनी जो हमारी school की channel से उसको likes करना मत भूलना, thank you, bye kids